नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Educationkey86 में। दोस्तों, जैसे कि आप यहाँ खबर देख रहे हैं और ये बहुत ही बड़ी खुशखबरी है क्योंकि दिवाली मना लो खुशी से। जी हाँ दोस्तों, अभी नहीं होगा एग्जाम ALP CBT 2 का नवंबर में। तो ये अपडेट फाइनल हो चुका है कि CBT 2 का एग्जाम नवंबर में नहीं होने वाला है। दोस्तों, इसकी ऑफिशियली पुष्टि जो है वो अभी कल या परसों में कर दी जाएगी उसकी ऑफिशियल वेबसाइट पे। तो आप सभी को पता होना चाहिए कि ये न्यूज आई कहां से। तो मैं आपको लेकर चलूंगा ट्विटर पे। जी हाँ दोस्तों, जहां पर आरआरबी मालदा ने ट्वीट करके बताया है कि नवंबर में नहीं होने वाली है CBT 2 का एग्जाम और कब होगा एग्जाम और कब आएगा रिजल्ट, ये सब के बारे में हम चर्चा करेंगे इस पूरे वीडियो में। हमारे साथ बने रहिएगा। दोस्तों, अगर आप सभी ने हमारे चैनल को देखिए सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज चैनल पर जाएं और सब्सक्राइब के इस रेड कलर के बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। सब्सक्राइब करते ही एक बेल का नोटिफिकेशन आएगा, उसे भी दबा लें ताकि हर वीडियो का पल पल का खबर आप तक सबसे पहले हमारे चैनल के माध्यम से जा सके। दोस्तों, बेल का नोटिफिकेशन दबाना बहुत जरूरी है क्योंकि हो सकता है कोई ऐसा न्यूज़ हो जिसका नोटिफिकेशन आपके पास ना जा पाए और वहां से आप उस चीज़ को मिस कर जाएं। और एक चीज़ और बता दूं कि बिहार पुलिस के कांस्टेबल और फायरमैन के लिए हमने 12 बजे से लेकर, अ, 1 बजे तक या 2 बजे तक, है ना, दो क्लासेस रखी हैं, ठीक है। एक में जीके पढ़ाया जाएगा एक और एक में जीएस पढ़ाया जाएगा, जो कि आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट हो गए। तो आज 12 बजे आपके लिए आ-, लेकर आएंगे आ, बिहार पुलिस सेकंड, जी हाँ, बिहार पुलिस का दूसरा च-, अध्याय जो कि सामान्य ज्ञान से होगा। और 2 बजे हम लेकर आएंगे आपके लिए बिहार पुलिस के लिए सामान्य विज्ञान यानी कि जनरल साइंस का क्वेश्चन। तो हमारे साथ बने रहिएगा, हम आपकी तैयारी में तत्पर हैं। चलिए अब जानते हैं इस न्यूज़ के बारे में कि क्या है। तो हम लेकर चलेंगे आपको अपने ट्विटर हैंडल पर, जहां पर आपको ये न्यूज़ के बारे में बताया गया है। बहुत सारे कैंडिडेट ने मेल किया है आरआरबी को हर अपने जोन से। तो ये आरआरबी जो मालदा है वहां से ये ट्वीट निकल कर आया है। दोस्तों देख सकते हैं कि एक विजय यदुवंशी हैं, इन्होंने, अ, एक ट्वीट किया था आरआरबी मालदा को अपने जोन के लिए कि dear sir, CBT 2 exam pattern is very hard and very long syllabus, syllabus is not prepared in 18 days. देखिए ऐसा इन्होंने ट्वीट किया था और इसी इनके ट्वीट पे ये मेल आया है रिप्लाई आरआरबी मालदा का। देखिए ये कोई फेक नहीं है, आप लोग भी देख सकते हैं अपने ट्विटर से जाकर और इसका पुष्टि कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, आरआरबी मालदा का रिप्लाई क्या आया है कि second CBT will be mid of December 2018, visit official website of RRB for next update. बहुत ही जल्दी इसका अपडेट कर दिया जाएगा आरआरबी जोन के हर वेबसाइट पर। तो आप सभी के लिए बहुत ही अच्छी गुड न्यूज़ है क्योंकि आप सभी को अब 15 दिन ना होकर लगभग 1 से 1.5 महीने का टाइम मिल जाएगा। तो दोस्तों तैयारी जम के कीजिए जिनका भी रिजल्ट आने वाला है। फिर हम आपको चर्चा करेंगे कि रिजल्ट कब आएगा। तो देखो रिजल्ट तो आपका उसका भी न्यूज़ में दिखलाना चाहूँगा क्योंकि ये एनडीटीवी का न्यूज़ आया हुआ है।
ये देखिए, मैं आपको लेकर चलता हूँ उसकी वेबसाइट पे एनडीटीवी का। जी हाँ दोस्तों, ये आप न्यूज़ पढ़ सकते हैं। यहाँ पर साफ साफ लिखा हुआ है कि RRB ALP result for first stage soon, checked second CBT exam detail. यानी कि जो पहले स्टेज का जो रिजल्ट होगा वो बहुत ही जल्द अपडेट होगा। और कब होगा ये मैंने आपको बताया भी था, ये एक नोटिस के जरिए जो आया हुआ था कि 5 नवंबर तक आप सभी का रिजल्ट घोषित कर दिया जाएगा। तो वही चीज़ें यहाँ पर ये एनडीटीवी की न्यूज़ में भी बोला गया है। देखो, the countdown RRB ALP technician for the first stage CBT has begun. As per the official notification released by the RRB, RRCB, the official recruitment agency, Indian Railway, RRB technician first stage CBT result should be released on before 5th of November 2018. 5 नवंबर तक हो सकता है कि आपके रिजल्ट, यानी कि आज 2 नवंबर हो चुका है, तो हो सकता है कि कल या परसों 2 दिन और इंतजार कर लीजिए, 5 नवंबर को आपका रिजल्ट आपके हाथ में होगा दोस्तों। इसलिए अपनी तैयारी के लिए आपको टाइम मिल गया है, क्योंकि यहाँ पर ट्विटर पे साफ-साफ आरआरबी मालदा के द्वारा ये घोषित कर दिया गया है दोस्तों कि जो भी कैंडिडेट हैं वो तैयारी में लग जाए, उनको टाइम दिया जाएगा और ये मिड ऑफ दिसंबर में होगा। अभी ऑफिशियली इसका डेट अनाउंस नहीं किया है यहाँ पर, वो तो आपके ऑफिशियली नोटिस बोर्ड पे ही आपको देगा कि कितने बजे का होगा, कितने, कितने, किस डेट को होगा एग्जाम, है ना। तो जो भी डेट मिलेगा वो आपको मिड ऑफ दिसंबर का मिलेगा। तो बिल्कुल ही निराश मत होइएगा आप सभी, आप सभी के पास टाइम है। देखिए बहुत सारे कैंडिडेट ने इनको थैंक्स रिप्लाई भी किया है, आप लोग भी कर सकते हैं वहां पर जाकर, thanks sir for but official site पर अभी अपडेट नहीं हुआ है ये बात, ठीक है, कोई बात नहीं है, अपडेट हो जाएगा बहुत ही जल्द, ऐसा इन्होंने कहा भी है। I am waiting for the type of reply, I thank railway to changing the exam date. ये जो है मनवेंद्र प्रताप सिंह, इन्होंने भी रिप्लाई किया है थैंक्स करके। और सभी कैंडिडेट जो हैं यहाँ पर देखिए थैंक्स की बौछार कर दी है इन्होंने, क्योंकि उनको टाइम मिल गया और वो कैंडिडेट हैं ये जो सीरियसली अपनी पढ़ाई को लेकर बहुत ही ज़्यादा सीरियस हैं, ठीक है, अपनी पढ़ाई को लेकर बहुत ज़्यादा जो, जो लोग सीरियस होंगे उनके लिए बहुत अच्छा समय मिल गया है 15 दिन से, क्योंकि सिलेबस इतना वास्ट है RRB CBT 2 का, क्योंकि वो 15 दिन में नहीं हो पाता उनका सिलेबस कंप्लीट। और वहाँ पर क्या होता कि बहुत सारे कैंडिडेट होते जो छट जाते एग्जाम से, तो उनको टाइम मिल गया है पढ़ने का। आप भी अपनी तैयारी जम के कीजिए। देखिए सबसे अच्छी बात क्या होती है कि जब कोई अच्छा करने जाता है तो उसके साथ हमेशा अच्छा होता है। तो ये आपके लिए गुड न्यूज़ है, एक खुशखबरी है जो कि आरआरबी मालदा ने यहाँ पर अपना ट्वीट करके बताया है, ठीक है। तो दिवाली मनाइए सुख चैन से, आराम से, पहले 2 दिन, पर 2 दिन के बाद जो आपको यहाँ पे भिड़ना होगा इस की तैयारी में, वो सिर्फ आप ही जानते होंगे। और आरआरबी के लिए दोस्तों देखो, हम लोग बिहार पुलिस के लिए तो अभी मेहनत कर ही रहे हैं। आपको आज से पर डे 12 बजे जीके की क्लास होगी और जीएस की क्लास होगी 2 बजे, ठीक है, पर डे। पर अगर आपको आरआरबी का लिए भी क्लास करना होगा तो शाम को आप लोगों को जीके और जीएस का भी क्लास दिया जाता है, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो वो सारे प्रश्न भी आप लोग जरूर देखें, हमारे चैनल पर जाएं आपके आरआरबी से रिलेटेड, क्योंकि जो मेन एग्जाम है, देखो जो फर्स्ट ए पार्ट ए होगा इसका, उस एग्जाम में 100 नंबर का एग्जाम होने वाला है फिर से आपका, है ना। तो ये एग्जाम महत्वपूर्ण है स्कोर करने के लिए, क्योंकि जो पार्ट बी है वो तो क्वालिफाइंग है, आप सभी को पता होना चाहिए कि 35% जो है आपका कि क्वालिफाइंग लेकर आना है, यानी 75 नंबर का ये पार्ट बी होगा आपका एग्जाम, और 75 नंबर में आपको 35% लेकर आने होंगे यहाँ पे क्वालिफाइंग होने के लिए पार्ट बी में, ठीक है। मैं आपका जो ट्रेड है उसकी बात कर रहा हूँ, जैसे मान लो कोई फिटर है, इलेक्ट्रिकल है, इलेक्ट्रीशियन है, तो इन सबसे रिलेटेड जो उनका पार्ट बी है उन पे तो उनको एटलीस्ट 35% चाहिए क्वालिफाइंग होने के लिए, यानी कि 75 में 26.25 नंबर जो है उनको आने चाहिए। कितने कितने आने चाहिए? 26.25। तो ये उनका क्वालिफाइंग नंबर हो जाएगा 75 नंबर में, ठीक है। पर जो आपको मेहनत करनी है 100 नंबर में, ये आपका स्कोरर होगा, ठीक है, क्योंकि 100 नंबर का जो पार्ट ए का एग्जाम होगा वही होगा जो सीबीटी 1 के लिए आप लोग तैयारी करके दिए थे, और कोई सिलेबस में चेंज नहीं है। मात्र अगर देखा जाए तो 10% थोड़ा सा अलग रखा है यहाँ पे सिलेबस में कि इंजीनियरिंग को घुसाया है इस बार, ठीक है। इंजीनियरिंग साइंस ऐसा कुछ करके एक बेसिक इंजीनियरिंग करके एक टॉपिक डाला गया है यहाँ पे, जो कि 10% इसको कह सकते हैं कि वो चेंज कर सकता है, पर 90% आपका जो सीबीटी 1 का एग्जाम था उसी पैटर्न पर आपका एग्जाम लेगा ये, ठीक है दोस्तों। तो आई थिंक मुझे लगता है कि वो सभी जानकारी आपको यहाँ मिल चुकी होगी। और ये जो खुशखबरी है यानी कि आ, आपके रिजल्ट का, ये 5 नवंबर को रिजल्ट आ जाएगा। उसके बाद जिनका भी एग्जाम है वो देख, देख लीजिएगा कि कैसी तैयारी करनी है। स्ट्रैटेजी आपको हर चैनल पे दिया जा रहा है। वैसे तो सक्सेस की 98 पे भी जाकर आप लोग वहाँ पे क्लासेस दी जाती हैं आरआरबी ग्रुप डी से और एएलपी से रिलेटेड, तो सक्सेस की 98 पे भी जाके आप सभी वहाँ पे तैयारी के लिए स्ट्रेटेजी जान सकते हैं, वहाँ भी दिया जाएगा ALP CBT 2 का भी दोस्तों, ठीक है। तो ये जानकारी आपको मुझे देनी थी इस पूरे वीडियो में कि जो भी कैंडिडेट तैयारी कर रहे हैं, ठीक है, तो उनके लिए बहुत ही बड़ी ये खुशखबरी निकल कर आई है। और दिवाली अच्छे से मनाइए, क्योंकि CBT 2 का एग्ज़ाम अब तो लगभग कंफर्म हो चुका है, क्योंकि ये ट्विटर मालदा ने ट्वीट किया है, ट्विटर मालदा से ट्वीट आया है कि उनका एग्ज़ाम मिड ऑफ दिसंबर में होने वाला है, ठीक है। तो ये न्यूज़ आप तक पहुंचाने का पहला कार्य किया है मैंने। तो दोस्तों जितनी भी जानकारी हमारे पास से थी हमने आपको दी है।
और आप हमारे साथ बने रहिए, हमारे वीडियो में, हमारे चैनल के साथ जुड़े रहिए और पल पल की खबर जो भी रेलवे से रिगार्डिंग एएलपी या ग्रुप डी के रिगार्डिंग कोई भी न्यूज़ आता रहेगा हम आप तक पहुंचाते रहेंगे। तो हमारे साथ बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद। चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और इस वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा ताकि आपके दोस्तों तक ये वीडियो जा सके। ठीक है, चलिए दोस्तों, तो आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।